Welcome to GK GS with Manish sir. साथियों, आज मैं आपको बताऊंगा 100 महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके SSC CHSL और जीडी के एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं साथियों। तो साथियों आइए शुरू करते हैं आज का आपका 100 महत्वपूर्ण प्रश्न। पहला प्रश्न है आपका, पानीपत का दूसरा युद्ध कब और किसके मध्य हुआ था? तो यह 5 नवंबर 1556 को अकबर और हेमू के बीच हुआ था। किसके बीच हुआ था? तो अकबर और हेमू के बीच हुआ था। पटचित्र किस राज्य की प्रसिद्ध चित्रकला है? तो ओडिशा की प्रसिद्ध चित्रकला आपकी है पटचित्र। खालसा पद की स्थापना किसने और कब की थी? तो गुरु गोविंद सिंह ने की थी और यह कब की थी? तो 1699 में की थी। साथियों गोल गुंबज, गोल गुंबज कहाँ पर है? तो यह बीजापुर में है गोल गुंबज। और बीजापुर साथियों किस राज्य में है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। सांची के स्तूप को कब यूनेस्को के विश्व धरोहर में शामिल किया गया? तो 1989 में सांची के स्तूप को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया, जो कहां पर है? तो मध्य प्रदेश में है। साथियों यूनेस्को में भारत के कितने स्थान शामिल है वर्तमान में? इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। ख्वाजा मोइजुद्दीन चिश्ती का दरगाह कहाँ है? तो अजमेर में है। और अजमेर किस राज्य में है? तो राजस्थान में है अजमेर। और, और अजमेर को ही बोलते हैं राजस्थान का हृदय। अगला प्रश्न है आपका, चौसा का युद्ध किसके मध्य और कब लड़ा गया था? तो यह हुमायूं और शेरशाह के बीच लड़ा गया था। और कब लड़ा गया था? तो 1539 में लड़ा गया था। जातक कथाओं का संबंध है महात्मा बुद्ध के पूर्व जन्म से साथियों। इब्न बतूता किस देश का नागरिक था? तो यह मोरक्को का नागरिक था इब्न बतूता। कहाँ का साथियों? तो मोरक्को का नागरिक था। अब अगला प्रश्न है, दास वंश की स्थापना किसने की थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी दास वंश की स्थापना, या गुलाम वंश की स्थापना, या ममूलक वंश की स्थापना किसने की थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी। मुगल शासक अकबर का राज्याभिषेक कब हुआ था? तो 14 फरवरी 1556 को अकबर का राज्याभिषेक हुआ था। सांची का स्तूप किसने बनवाया था? तो अशोक ने बनवाया था सांची का स्तूप साथियों। अगला प्रश्न है आपका, जामा मस्जिद का निर्माण पूरा कब हुआ? तो 1556 में जामा मस्जिद का निर्माण पूरा हुआ था और यह दिल्ली में है जामा मस्जिद साथियों। इसको बनवाया किसने था? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। बुलंद दरवाजा को अकबर ने किस विजय के बाद बनवाया था? तो गुजरात विजय के बाद बनाया था 1573 में। तंजावुर के बृहदेश्वर हिंदू मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो राजा राज चोल ने करवाया था। संगाई त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है मणिपुर में संगाई त्यौहार साथियों। कहाँ? तो मणिपुर में। अगला प्रश्न है आपका, चौथी बौद्ध संगीति किस राजा के काल में हुई थी? तो यह कनिष्क के काल में हुई थी और कनिष्क के कुषाण वंश का शासक था साथियों।
जोनबिल मेला किस राज्य में मनाया जाता है? तो यह असम में मनाया जाता है जोनबिल मेला साथियों। कौन सा मेला? तो जोनबिल मेला साथियों कहाँ मनाया जाता है? असम में। और असम के मुख्यमंत्री कौन है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। स्वर्ण मंदिर किस सिख गुरु के द्वारा बनवाया गया था? तो गुरु अर्जुन देव के द्वारा बनवाया गया साथियों। और गुरु अर्जुन देव सिख धर्म के कैमे गुरु थे? इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। कामाख्या मंदिर कहाँ स्थित है? तो गुवाहाटी में स्थित है कामाख्या मंदिर। गुरु नानक साहब का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तो गुरु नानक साहब का जन्म 1469 में, कब? तो 1469 में तलवंडी में हुआ साथियों। नादिर शाह ने भारत पर कब आक्रमण किया था? तो 1739 में नादिर शाह ने भारत पर आक्रमण किया। मनोरा का किला कहाँ है? तो तंजावुर में है। और तंजावुर किस राज्य में है? तो तमिलनाडु में है साथियों। और यहीं पे है मनोरा का किला। ग्रैंड ट्रंक रोड को किसने बनवाया था? तो शेरशाह सूरी ने बनवाया था ग्रैंड ट्रंक रोड को। बुलंद दरवाजा किसने बनवाया था? तो अकबर ने बनवाया था। और साथियों मैंने अभी जस्ट बताया कि अकबर का राज्याभिषेक कब हुआ, तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको कि अकबर का राज्याभिषेक कब हुआ। हड़प्पा की खुदाई के समय पुरातत्व विभाग के महान निर्देशक कौन थे? तो सर जॉन मार्शल थे। कौन थे? Sir John Marshall. Mohenjodaro की खोज किसने की थी? तो रखाल दास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो की खोज की थी। कब की थी साथियों? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। आगरा के किले का निर्माण किसने करवाया था? तो अकबर ने करवाया था। हॉर्नबिल महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? नागालैंड में मनाया जाता है हॉर्नबिल महोत्सव साथियों। सिंधु सभ्यता की सबसे पहले किस स्थान की खुदाई की गई थी? तो सिंधु सभ्यता में सबसे पहले हड़प्पा की खोज की गई थी। और कब की गई थी? 1921 में की गई साथियों। साथियों हड़प्पा किस नदी के किनारे है? इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में। काकतीय वंश का अंत किस वंश ने किया था? तो तुगलक वंश ने काकतीय वंश का अंत किया था। प्रभावती गुप्ता किसकी पुत्री थी? तो चंद्रगुप्त द्वितीय की पुत्री थी। यक्षगण किस राज्य का मुख्य लोक नृत्य है? तो कर्नाटक का लोक नृत्य है यक्षगण साथियों। दिल्ली में सर्वप्रथम किसने बाजार नियंत्रण नीति स्थापित की थी? तो अलाउद्दीन खिलजी ने की थी। एलिफेंट फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? तो जयपुर में मनाया जाता है एलिफेंट फेस्टिवल। हैदराबाद स्थित चार मीनार किसने बनवाया था? तो कुली कुतुब शाह ने हैदराबाद स्थित चार मीनार साथियों बनवाया था। घूमर नृत्य किस राज्य से संबंधित? तो राजस्थान से संबंधित है। चंद्रगुप्त प्रथम के बाद शासक कौन बना? तो समुद्रगुप्त बना साथियों। कौन बना? समुद्रगुप्त। जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर कौन थे? तो महावीर थे। इबन बतूता किसके शासनकाल में आया था? तो मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में इबन बतूता भारत आया था। लिंग राज मंदिर किस शैली में बना हुआ है? तो नागर शैली में बना हुआ है लिंगराज मंदिर। बराक घाटी किस राज्य में स्थित है? तो असम की घाट, असम में स्थित है बराक घाटी। नालंदा विश्वविद्यालय का निर्माण किसने करवाया था? तो कुमार गुप्त ने करवाया था नालंदा विश्वविद्यालय का निर्माण। कुचिपुड़ी किस राज्य से संबंधित है? तो कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का मुख्य लोक नृत्य है कुचिपुड़ी साथियों, और आंध्र प्रदेश को बोलते हैं अंडों की टोकरी।
अगला प्रश्न है आपका, अंतर्राष्ट्रीय चेरी ब्लॉसम महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो यह मेघालय में मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय चेरी ब्लॉसम महोत्सव। ढाई दिन का झोपड़ा किसने बनवाया था? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया था ढाई दिन का झोपड़ा। अमीर खुसरो का जन्म कहाँ हुआ? तो पटियाला में हुआ था अमीर खुसरो का जन्म साथियों। और साथियों पटियाला किस राज्य में है, इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य कौन सा युद्ध हुआ था? तो पानीपत की प्रथम लड़ाई हुई थी 21 अप्रैल 1526 को हुई थी। ख्वाजा मोइजुद्दीन चिश्ती का दरगाह कहाँ है? तो अजमेर में है। एलोरा का निर्माण, एलोरा की गुफा का निर्माण किसने करवाया था? तो राष्ट्रकूट वंश के शासकों ने एलोरा की गुफा का निर्माण करवाया था। और यह गुफा कहाँ पर है, इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। सबरीमाला मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो केरल में स्थित है सबरीमाला मंदिर। कौन से राज्य में है? तो सबरीमाला मंदिर केरल में स्थित है। अगला प्रश्न है आपका, भारत के सबसे युवा राष्ट्रपति कौन बने? तो नीलम संजीव रेड्डी बने, लगभग चौंसठ वर्ष की अवस्था में बने थे यह। किस संविधान संशोधन के तहत मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया? तो बयालीसवां संविधान संशोधन के तहत मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया साथियों। विधान परिषद को समाप्त करने और पुनः सृजन करने वाला राज्य कौन सा है? तो आंध्र प्रदेश है। और आंध्र प्रदेश भाषा के आधार पर गठित होने वाला भारत का पहला राज्य है। प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व का सिद्धांत किसने दिया, कहां से लिया गया? तो फ्रांस की क्रांति से लिया गया। और फ्रांस के राष्ट्रपति कौन है? इमैनुअल मैक्रॉन है। और फ्रांस के प्रधानमंत्री कौन है? तो एलिजाबेथ बोर्न है। अनुच्छेद 12 से 35 का संबंध किससे है? तो मूल कर्तव्य से है। राजमन्नार समिति की स्थापना कब हुई? 1970 में हुई। आठवीं अनुसूची में कितने भाषाओं का उल्लेख किया गया है? तो 22 भाषाओं का उल्लेख किया गया है आठवीं अनुसूची में साथियों। भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ से हुई? बोध गया में हुई साथियों। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी। पंजाबी भाषा की लिपि कौन सी है? तो गुरुमुख गुरुमुखी लिपि है पंजाबी भाषा की। भारत में मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? तो कन्याकुमारी है साथियों। भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? तो अरुणाचल प्रदेश में निकलता है। इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार के लिए किया होता है? तो इसका प्रयोग होता है मधुमेह बीमारी के उपचार के लिए। बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? तो असम का प्रसिद्ध त्यौहार है। कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? तो विटामिन सी आंवले में प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो विलियम बेंटिंक था। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो विलियम बेंटिंक। कागज का आविष्कार किस काल में किस देश ने किया? तो चीन में हुआ कागज का आविष्कार। और चाइना की राजधानी क्या है? बीजिंग। चाइना की करेंसी क्या है? रेनमिनबी। और चाइना के राष्ट्रपति कौन है? तो शी जिनपिंग है चाइना के राष्ट्रपति। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो सिद्धार्थ था गौतम बुद्ध के बचपन का नाम। और साथियों गौतम बुद्ध की ज्ञान की प्राप्ति किस नदी के किनारे हुई थी? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? तो राष्ट्रपति होता है। कौन होता है? राष्ट्रपति। भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। और साथियों मैंने अभी जस्ट बताया था कि सबसे कम उम्र के राष्ट्रपति कौन बने हैं, तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको, क्योंकि मैंने ऊपर बताया था आपको। रतौंधी किस विटामिन की कमी से होती है? तो विटामिन ए की कमी से होती है। साथियों विटामिन ए का वैज्ञानिक नाम क्या है?
पोंगल किस राज्य का त्यौहार है? तमिलनाडु का त्यौहार है। गिद्धा और भांगड़ा किस राज्य का लोक नृत्य है? तो पंजाब का मुख्य लोक नृत्य है गिद्धा और भांगड़ा। टेलीविजन का आविष्कार किसने किया था? तो जॉन लोगी वेयर्ड ने किया था, अर्थात जे एल वेयर्ड ने किया था। भारत की पहली महिला शासिका कौन बनी थी? तो रजिया सुल्तान बनी थी और रजिया सुल्तान इल्तुतमिश की बेटी थी। मछली किसकी सहायता से सांस लेते हैं? तो गलफड़ों की सहायता से मछली सांस लेते हैं। किसकी? तो गलफड़ों की सहायता से मछली सांस साथियों लेते हैं। इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो भगत सिंह ने दिया था इनकलाब जिंदाबाद का नारा। जालियांवाला बाग हत्याकांड कब और कहाँ हुआ था? तो ये 1919 में हुआ था और कहाँ हुआ था? अमृतसर में हुआ था। 1939 ईस्वी में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की थी? तो फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। किस दल की? तो फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? तो लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी कहा जाता है। सार्स की हत्या किसने की थी? तो भगत सिंह ने अफसर सार्स की हत्या की थी। अब अगला प्रश्न है आपका, 1857 ईस्वी में विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया? तो मंगल पांडे ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में सबसे पहले अपना बलिदान दिया था। अगला प्रश्न है आपका, भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन बनी? तो सरोजिनी नायडू बनी भारत की पहली महिला राज्यपाल। माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली पहली महिला कौन बनी? संतोष यादव बनी माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली दो बार महिला। अब साथियों, माउंट एवरेस्ट को नेपाल में किस नाम से जानते हैं? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? तो राजा राम मोहन राय ने की थी। स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या है? तो मूल शंकर है स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम। वेदों की ओर लौटो किसने कहा था? तो दयानंद सरस्वती ने कहा था। वेदों की ओर लौटो किसने कहा था? तो वेदों की ओर लौटो दयानंद सरस्वती ने कहा था। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? तो स्वामी विवेकानंद ने की थी। रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने? तो स्वामी विवेकानंद ने। वास्को डिगामा कब आया? तो चौदह सौ अंठानवे को भारत आया Vasco da Gama. Vasco da Gama कहाँ का रहने वाला था? तो पुर्तगाल का रहने वाला था। हवा महल कहाँ है? तो जयपुर में साथियों है। और जयपुर का चार दिवाली वर्ल्ड हेरिटेज साइट में कब शामिल किया गया? तो 2019 में शामिल किया गया। सिख धर्म की स्थापना किस सिख गुरु को माना जाता है? तो गुरु नानक को माना जाता है। सिखों का प्रमुख त्यौहार कौन सा है? तो बैसाखी जो है आपका ये सिखों का प्रमुख त्यौहार है। लौह पुरुष किस महापुरुष को कहा जाता है? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी को कहा जाता है लौह पुरुष। साथियों, सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की प्रतिमा बनी हुई है गुजरात में, जो विश्व की सबसे ऊंची प्रतिमा है, जिसका नाम है स्टैचू ऑफ इक्वलिटी। तो इसकी ऊंचाई कितनी है, इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। नेताजी किस महापुरुष को कहा जाता है? तो सुभाष चंद्र बोस को नेताजी के नाम से भी जानते हैं। और दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का क्या नाम है? तो विजय घाट है लाल बहादुर शास्त्री जी का नाम। ठीक साथियों, यानी कि दिल्ली में स्थित लाल बहादुर शास्त्री जी के समाधि स्थल का नाम क्या है? तो विजय घाट है। साथियों, महात्मा गांधी जी के समाधि स्थल का नाम क्या है? तो महात्मा गांधी जी के समाधि स्थल का नाम क्या है, इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। महाभारत के रचयिता कौन है? तो महर्षि वेदव्यास है महाभारत के रचयिता। अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी थी? तो चाणक्य ने लिखी थी।
जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया? तो लाल बहादुर शास्त्री ने दिया था जय जवान जय किसान का नारा साथियों। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, जो 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष बने थे। तो साथियों ये था आपका आपके एसएससी एग्जाम में कई बार पूछा गया आपका 100 महत्वपूर्ण प्रश्न। फिर मैं अगला सेशन लाऊंगा, उसमें आपको 200 क्वेश्चन या 100 क्वेश्चन फिर से बताऊंगा जो आपके एग्जाम में कई बार रिपीट हुए हैं साथियों। और अगली बार जो लाऊंगा मैं वो साथियों साइंस का टॉपिक लाऊंगा। तो जानकारी अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।